Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, आज इस वीडियो में इस कंक्लूजन को सॉल्व करेंगे। तो कंक्लूजन क्या, स्टेटमेंट क्या है हमारा यहाँ पे, सम टैप्स आर डिशेस और सम डिशेस आर कैस्टेस और ऑल कैस्टेस आर सॉन्ग्स। तो जैसे कि इन्होंने लिखा हो सम टैप्स आर डिशेस, तो हम टैप्स को यहाँ पे टी से रिप्रेजेंट करेंगे, डिशेस को डी से, और टी का एक सर्कल बनाते हैं, डी का एक सर्कल बनाते हैं, दोनों को ओवरलैप कर दिया। आप देख सकते हो यहाँ पे सेकंड स्टेटमेंट क्या है, सम डिशेस आर कैस्टेस। तो यहाँ पे डिश का जो सर्कल है और कैस्टेस का जो सर्कल है उन दोनों को भी ओवरलैप कर दिया हमने। और थर्ड स्टेटमेंट है ऑल कैस्टेस आर सॉन्ग्स। तो जो ऑल कैस्टेट्स है वो सॉन्ग्स का पार्ट है, तो सॉन्ग्स वाला एक बड़ा सर्कल बनाया है जिसमें ये कैस्टर वाला सर्कल इंक्लूड कर दिया मैंने। तो देख सकते हो यहाँ पे चारों सर्कल आपके सामने है। तो अगर आपने ये सर्कल सही से बना ली तो आपका जो क्वेश्चन है वो आराम से सॉल्व हो जाएगा। तो क्वेश्चन कंक्लूजन क्या है, फर्स्ट क्या है, सम सॉन्ग्स आर डिशेस। तो सम सॉन्ग्स आर डिशेस, तो देख सकते हो यहाँ पे जो सॉन्ग्स का सर्कल है, डिशेस का सर्कल है, आपस में ओवरलैप कर रहे हैं, तो ये सही है। थोड़े से सॉन्ग्स तो डिशेस भी है, क्योंकि डिशेस के साथ जो डिशेस का सर्कल ओवरलैप हो रहा है उसके साथ, तो ये हो जाता है हमारा सही। सेकंड कंक्लूजन क्या है, सम कैस्टर्स आर टैप। तो टैप देख सकते हो यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में है, कैस्टर्स आर क्या यहाँ पे राइट हैंड साइड में है। तो यहाँ पे ये जो हो जाता है हमारा गलत हो जाता है, क्योंकि सम जो कैस्टेज आर टैप नहीं है। तो उम्मीद है दोस्तों समझ आ गया होगा। एक चीज़ और, अगर आपके पास कोई ऐसा क्वेश्चन आप चाहते हैं मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊं तो आप वो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के टाइप करके भेज सकते हो, मैं वीडियो बना के लिंक शेयर कर दूंगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।